माही को सुबह उठने में थोड़ी देर हो गई थी, क्योंकि देर रात तक उसने अपने नए प्रोजेक्ट पर काम किया था। सुबह वह सोकर उठी तो उसने हड़बड़ा कर घड़ी की ओर देखा। सुबह के सात बजने वाले थे। वह सोच में पड़ गई कि आज तो बहुत देर हो गई। वो फटाफट से उठी और रसोई में जाकर काम निपटाने लगी। उसके पति ने भी आकर रसोई में उसकी थोड़ी बहुत मदद की, लेकिन वह सुबह सवेरे जल्दी ऑफ़िस चला जाता था, इसलिए वह ज़्यादा मदद नहीं कर पाया। उसकी सास तो अपनी पूजा पाठ में ही लगी हुई थी तो उनसे तो मदद की उम्मीद करना बेकार ही था। थोड़ी देर के बाद उसका पति ऑफ़िस जाने के लिए निकल गया। तब जल्दी जल्दी माही ने बाकी का काम निपटाया। उसके बाद उसने दोपहर के खाने की तैयारी भी कर दी। तभी उसकी सास पूजा करके आई और कहने लगी, बहू, आज ना मुझे छोले भटूरे खाने का मन कर रहा है तो शाम को तुम छोले भटूरे बना देना। अभी तुम्हें चना भिगोना है तो भिगा दो। माही धीमी सी आवाज़ में बोली, मम्मी जी, आज तो मुझे ऑफ़िस से आने में थोड़ी देर हो जाएगी। आज मैं कुछ हल्का फुल्का बनाने के बारे में सोच रही थी। इस पर उसकी सास भड़क गई और कहने लगी, मैंने तो पहले ही तुमसे कहा था कि तुम घर और ऑफ़िस एक साथ नहीं संभाल पाओगी। तब तो तुमने बड़े ही शान से कहा था कि नहीं मम्मी जी, मैं तो सब कुछ संभाल लूँगी। तो अब क्या हुआ? सास को कब क्या खाने का मन कर जाए, यह देखना बहू का फ़र्ज़ बनता है। अगर तुम इतने नखरे दिखाओगी तो कैसे काम चलेगा? मैं इतने समझौते नहीं करने वाली तुम्हारी जॉब के लिए। या तो तुम जॉब छोड़ दो या जॉब के साथ यह सब मैनेज करना भी सीख लो। माही की आँखों में आँसू उतर आए। जब भी उसके ऑफ़िस में ज़्यादा काम होता था तो सास ऐसे ही उसे ताने मारने लगती थी। अब क्या वह सास को छोले भटूरे बनाकर खिलाने के लिए अपनी जॉब छोड़ देती? वैसे भी वह अगर जॉब छोड़ भी देती तो दिन भर घर में बैठकर करती क्या? घर का सारा काम तो वह ऑफ़िस जाते हुए भी निपटा ही रही थी। उसने गहरी सांस छोड़ते हुए कहा, ठीक है मम्मी जी, मैं शाम को छोले भटूरे ही बना दूँगी। इतना कहकर जल्दी से उसने चने भिगोए और अपना पर्स उठाया और ऑफ़िस जाने के लिए निकल गई। शाम को घर आते हुए सच में काफ़ी देर हो गई थी। उसकी सास गुस्से में मुँह फुलाए हुए घूम रही थी। जैसे ही माही घर आई तो उसे चाय नाश्ता पूछने की बजाय वह गुस्से में कहने लगी, बहू, आज तो तुम्हारी वजह से मुझे ही चाय बनाकर पीनी पड़ गई। अब डिनर भी बनाकर खिलाओगी या उस पर भी आफत आने वाली है? सास के ताने को नजरअंदाज करके माही हाथ मुँह धोकर कपड़े बदलने के बाद रसोई में घुस गई। उसे तो किसी ने चाय के लिए पूछा तक नहीं और ना ही उसके लिए चाय रखी हुई थी। वह सोचने लगी कि अभी चाय बनाकर पीने बैठ जाऊँगी तो डिनर में और देर होगी और मम्मी जी और चार बातें सुनाएगी। इसलिए उसने अपने लिए चाय भी नहीं बनाई और ऐसे ही एक गिलास ठंडा पानी पीकर वह कमर कसकर छोले भटूरे बनाने में जुट गई। आज रह रहकर उसे लग रहा था कि ससुराल में वह कितनी अकेली है। काश सास का थोड़ा सा सपोर्ट उसे मिल जाता तो शायद उसके लिए जॉब करना इतना मुश्किल भरा काम भी नहीं होता।
खैर, थोड़ी देर में उसे भूख के कारण चक्कर से आने लगे थे तो उसने एक केला उठाकर खा लिया। जब वह केला खा रही थी तो उसकी सास ने उसे देख लिया और ताना मारते हुए कहने लगी, लो भाई, सास यहाँ भूखी प्यासी बैठी है और बहू फलाहार पर फलाहार किए जा रही है। इस बात से माही को बहुत बुरा लगा। फिर भी वो बहस नहीं करना चाहती थी तो कुछ बोली नहीं और चुपचाप अपने काम में लगी रही। माही चाहे अपनी सास को खुश करने के लिए कितना भी कुछ भी कर लेती थी, लेकिन उसकी सास हमेशा हाथ धोकर उसकी जॉब के पीछे पड़ी रहती थी। एक दिन रोज की तरह सुबह सवेरे माही ने दोपहर तक का खाना तैयार कर दिया था। अपना टिफ़िन पैक करके जब वो अपने कमरे में तैयार होने के लिए जाने लगी, तब उसकी सास ने उसे रोकते हुए कहा, बहू सुनो, आज तुम्हारी ननद के घर चलना है हम लोगों को, बहुत ज़रूरी काम है। माही हैरान रह गई। वो कहने लगी, लेकिन मम्मी जी, मेरे ऑफ़िस का क्या होगा? फिर उसकी सास व्यंग से कहने लगी, देखो बहू, आज के दिन ऑफ़िस से छुट्टी ले लो, अगर ज़रूरी काम न रहता तो मैं तुम्हें नहीं रोकती। अपनी ननद के लिए क्या तुम एक दिन की छुट्टी भी नहीं ले सकती हो? माही सोच में पड़ गई कि उसकी सास आज उसे ऑफ़िस क्यों नहीं जाने देना चाहती है। खैर, थोड़ी देर तक सोचने के बाद उसने कहा, ठीक है मम्मी जी, मैं ऑफ़िस में फ़ोन करके बता देती हूँ। इतना कहकर वह अपने कमरे में चली गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आज उसकी सास उसे ऑफ़िस जाने से क्यों रोक रही है। उसे इस घर में आए हुए तीन महीने हो चुके थे। उसकी ननद भी शादी के बाद अपने पति के साथ इसी शहर में रहती थी। उसके ससुराल वाले दूसरे शहर में रहते थे तो ननद का जब मन करता था, वह घर चली आती थी। आज से पहले कभी भी माही अपनी ननद के घर पर एक बार भी नहीं गई थी। तो माही को लगने लगा कि हो सकता है कि कोई ज़रूरी काम हो, इसलिए वह भी इतनी देर में सास के साथ जाने के लिए तैयार हो गई। उसका पति तो पहले ही ऑफ़िस जाने के लिए निकल चुका था। सास बहू आधे घंटे के अंदर उसकी ननद के घर पर पहुँच चुकी थी। वहाँ जाकर उसकी ननद ने उसे नाश्ता पानी पूछना तो दूर तुरंत ही रसोई का रास्ता दिखाते हुए कहा, माही, मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है। देखो ना, आज तो बाई भी नहीं आई। तुम प्लीज़ मेरे लिए एक कप कड़क अदरक वाली चाय बना दो ना। माही स्तब्ध सी रह गई। पहले इस तरह किसी और के घर में जाकर उसने रसोई का काम तो नहीं किया था। खैर, सास ने उसे घूर कर देखा तो माही चुपचाप रसोई में चली गई। कौन से डिब्बे में क्या सामान रखा है, माही को कुछ पता ही नहीं था। फिर भी उसकी ननद उसे कुछ भी बताने के लिए नहीं आई तो आखिरकार मजबूर होकर खुद ही बड़ी मुश्किल से उसने चीनी चाय पत्ती ढूंढ निकाली। उसके बाद फ्रिज में से दूध निकालकर वह चाय बनाने की तैयारी करने लगी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी सास उसे यहाँ लेकर क्यों आई है। थोड़ी देर में चाय बनकर तैयार हो चुकी थी। तभी उसकी ननद ने फरमाइश करते हुए कहा, माही, चाय के साथ थोड़े पकौड़े भी तल लेना, बेसन बड़े वाले डब्बे में रखा हुआ है। अब तो माही का मन थोड़ा खराब होने लगा था। फिर भी उसने बेसन घोलकर सब्ज़ियाँ काटी और फटाफट से पकौड़े तलने लगी।
उसे बहुत गुस्सा आ रहा था कि ऑफ़िस में ज़रूरी काम छोड़कर वह यहाँ ननद के घर पर आकर पकौड़े तलने में लगी हुई थी। खैर, सबने साथ बैठकर पकौड़े खाए और चाय पी। उसके बाद माही धीरे से बोली, मम्मी जी, आप किस काम के लिए मुझे यहाँ पर लाई थी, बताइए ना। सास झट से बोली, अरे बहू, काम तो होता ही रहेगा, अभी तो चाय और पकौड़े बहुत स्वादिष्ट बनाई हो तुम। अच्छा एक काम करो, दोपहर के खाने की तैयारी भी कर लो। तुम देख ही रही हो कि तुम्हारी ननद के सिर में दर्द हो रहा है। अब तो माही के सब्र की सीमा समाप्त होने लगी। उसे बहुत तेज गुस्सा आया। वह समझ गई कि उसकी सास उसे यहाँ पर खाना बनाने के लिए लेकर आई है। गुस्सा तो उसे बहुत आ रहा था, लेकिन फिर भी वह रसोई में गई। उसने जल्दी जल्दी दाल, चावल और बैंगन की सब्ज़ी बना दी। खाना बन जाने के बाद उसने कहा, मम्मी जी, अब यहाँ का काम तो पूरा हो गया, और कोई काम तो नहीं है ना? वैसे तो उसने व्यंग किया था, लेकिन उसकी सास बोली, बहू, अभी मैं थोड़ी देर पहले टॉयलेट गई थी, टॉयलेट बहुत गंदा है, अब साफ़ सफ़ाई करने वाली तो आज आने वाली है नहीं, तो एक काम करो, जरा टॉयलेट साफ़ कर दो। वो क्या है ना कि मेरी बेटी को टॉयलेट साफ़ करने की आदत नहीं है और गंदी टॉयलेट में जाना उसे पसंद नहीं है। अब एक ही काम है, वह काम तुम निपटा दो। सास और ननद के नखरे देखकर माही हैरान रह गई। फिर उसने करारा जवाब देते हुए कहा, मम्मी जी, मुझे लगा कि आप सचमुच किसी ज़रूरी काम से मुझे यहाँ पर लेकर आई हैं, लेकिन मुझे नहीं पता था कि आप मुझे ननद जी के घर पर टॉयलेट साफ करने के लिए लेकर आई हैं। अब मैं यहाँ पर आ तो गई हूँ, मैंने खाना वगैरह भी बना दिया, लेकिन मैं टॉयलेट साफ बिल्कुल भी नहीं करूँगी। वैसे भी मैंने अपने ऑफिस में केवल हाफ डे के लिए बात की थी, मैं ऑफिस जा रही हूँ। और आगे से याद रखिएगा, कभी भी टॉयलेट साफ करने के लिए ननद जी के घर तो मैं बिल्कुल भी नहीं आऊँगी। पता नहीं आपकी सोच कैसी है कि घर की बहू को लेकर यहाँ टॉयलेट साफ करवाने के लिए आ गई। बहू की बात सुनकर सास को बहुत तेज गुस्सा आया, लेकिन तब तक माही अपना पर्स उठाकर तेजी से घर से बाहर निकल गई थी। उसकी सास और ननद उसे इस तरह गुस्से में जाते हुए देखते ही रह गई। निकलते निकलते माही की आंखें गुस्से से लाल हो गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी सास ऐसा सोच भी कैसे सकती है कि वह ननद के घर का टॉयलेट साफ करवाएगी। उस दिन के बाद से उसने ननद के घर पर इस तरह सास के साथ जाना ही छोड़ दिया था। अब वहाँ कभी जाना भी होता था तो अपने पति के साथ ही जाती थी और उसके साथ ही वापस भी आ जाती थी। इसके साथ ही उसने देख लिया था कि किसी के लिए कितना भी कर लो, कोई खुश होने वाला नहीं है, तो उसने भी अब खुद को प्राथमिकता देना सीख लिया था। दोस्तों, यहाँ पर तो माही में इतनी हिम्मत थी तो वह सास और ननद को मना करके घर से तुरंत निकल गई थी। लेकिन आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो घर की बहू को उसकी ननद के घर पर नौकरानी की तरह काम करने के लिए भेज देते हैं। लेकिन आपकी नज़रों में यह कहाँ तक उचित है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करिए ताकि मेरी लिखी हुई नई कहानी की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।